हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 010 का Lesson-4 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे आधुनिक नगरों के अध्ययन संबंधित विभिन्न दृष्टिकोणों के बारे में। दोस्तों, अलग-अलग इतिहासकारों का अलग-अलग लॉजिक था, अलग-अलग कॉन्सेप्ट था कि आधुनिक नगर बने कैसे, आधुनिक नगर का उद्भव, विस्तार, विकास किस प्रकार से हुआ, उसके बारे में अलग-अलग दृष्टिकोण रखा गया। तो आज के इस पूरे लेसन के अंदर में हम आधुनिक नगरों को समझेंगे कि आधुनिक नगर होते क्या हैं, आधुनिक नगरों का विस्तार, विकास, उद्भव किस प्रकार से हुआ, क्या लॉजिक थे इतिहासकारों के, क्या कॉन्सेप्ट रहा, क्या आधार धारणाएं थी, क्या दृष्टिकोण था, उसके बारे में यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो चैप्टर तो इंपॉर्टेंट है और इसमें से दो क्वेश्चन भी बनकर आते हैं आपके एग्जाम के अंदर में। क्वेश्चन क्या होते हैं, तो दो तरह के क्वेश्चन होते हैं। पहला क्वेश्चन ये रहता है कि आधुनिक नगरों संबंधित अध्ययन का विभिन्न दृष्टिकोणों को समझाइए। जो अलग-अलग दृष्टिकोण है आधुनिक नगरों को समझने का, पढ़ने का, स्टडी करने का, उसको हमें बताना होता है पहले क्वेश्चन के अंदर में। दूसरा क्वेश्चन आ जाता है कि किसी इतिहासकार के नाम को कोट किया जाता है, जैसे हेनरी लेफ्रेव की आधुनिक नगरों के अध्ययन संबंधित विभिन्न दृष्टिकोणों को समझाइए। तो इस तरीके से हमारा दूसरा क्वेश्चन बन जाता है। या बोल दिया जाता है आपको एडवर्ड सोजा के आधुनिक नगरों के अध्ययन संबंधित विभिन्न दृष्टिकोणों को समझाइए। तो एडवर्ड सोजा ने क्या कहा, आधुनिक नगर किस प्रकार का है, किस प्रकार से विकास हुआ, विस्तार हुआ, किस प्रकार से बने आधुनिक नगर, ठीक है, तो उसके बारे में यहाँ पे आपको डिफाइन करना होता है। अगर आप पहले वाले क्वेश्चन को सही तरीके से पढ़ते हैं तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर आप ऑटोमेटिक कर लेते हो। और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना समय गवाए और समझते हैं कि आधुनिक नगर होते क्या हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट भी रहेगा आप सभी व्यूअर्स से जो भी हमारे The E Nub परिवार से जुड़े हुए हैं। देखिए, हम वीडियो को बनाते हैं, बहुत अच्छा खासा टाइम लगता है, उसके लिए पीडीएफ तैयार करते हैं। तो अगर आपको कहीं भी ये वीडियो हेल्पफुल लगती है, आपको लगता है कि हाँ थोड़ा सा मुझे इंप्रूवमेंट मिल रही है इस चैप्टर के अंदर में, तो आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें और अपने सभी दोस्तों तक पहुँचाएँ। आपके एक एक लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है और हम अच्छे से वर्क कर पाते हैं, ठीक है। और आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आपको डायरेक्टली क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है। नहीं मिल रहा है लिंक, टेलीग्राम पे जाइए, The E Nub सर्च कीजिए, वहाँ से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा और आप इसको यूज़ भी कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले मैं बात करूँ तो mhi 10 जो है उसके अंदर हम भारत के अंदर में नगरीकरण व्यवस्था को पढ़ते हैं कि नगरों का उद्भव किस प्रकार से हुआ भारत के अंदर में, नगर बने कैसे। देखो, आज मैं दिल्ली में रहता हूँ तो दिल्ली में बड़े-बड़े हाई राइज बिल्डिंग है, तो क्या पहले भी आज से 10 साल 20 साल 50 साल पहले भी था क्या? नहीं था, ठीक है। तो धीरे धीरे समय के साथ में चेंजेस आया, तो किस तरह से चेंजेस आया, क्या रूप था चेंजेस होने का, क्या प्रोसेस था, उसके बारे में यहाँ पे हम स्टडी करेंगे कि किस तरीके से वो नगर बने और किस तरह से वो आधुनिक नगर में तब्दील हुए, ठीक है। तो जब हम आधुनिक नगरों का विभिन्न दृष्टिकोणों के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहला पॉइंट आता है हमारा कि स्थान और नगरीय सिद्धांत। देखो, स्थान बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब देखो, हम दिल्ली की बात करते हैं तो दिल्ली के अंदर में हाई राइज बिल्डिंग है, मुंबई की बात करते हैं वहाँ पे बहुत सारा हाई राइज बिल्डिंग है, ठीक है, चेन्नई हो गया, कोलकाता हो गया, बेंगलोर हो गया। तो इन्हीं जगहों पे क्यों है, बाकी जगहों पे क्यों नहीं है? ठीक है, आप बिहार के पटना में जाओगे तो थोड़ा सा आपको लगेगा कि हाँ आप दिल्ली जैसे एरिया में हो, पर वही आप बिहार के किसी छोटे एरिया में चले जाओ, बेगूसराय में चले जाओ कहीं पे, ठीक है, और कहीं बीहड़ में चले जाओ तो आपको ऐसा लगेगा कि एकदम बीहड़ में ही एकदम खेत अब और वही है। तो वो ऐसा क्यों है, नगरीय सिद्धांत क्या है? तो वहाँ पे स्थान बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि आप किस जगह से बिलोंग करते हो, किस जगह के बारे में आप बात कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे हेनरी लेफ्रेव ने माना कि स्थान को एक सरल अवस्था में पृष्ठभूमि के रूप में प्रस्तुत किया कि स्थान क्या है कि किसी भी आधुनिक नगर का क्या पृष्ठभूमि है, मेन चैप्टर है। अगर स्थान अच्छा नहीं है तो फिर तो चीज़ें नहीं होने वाली हैं। दिल्ली क्यों विकसित किया? दिल्ली विकसित इसलिए किया क्योंकि दिल्ली भारत की राजधानी है। आप दिल्ली को अगर विकसित करते हो तो आप भारत को विकसित कर रहे हो, ये माना गया। इसके कारण से दिल्ली विकसित हुआ। कोलकाता, चेन्नई जैसी जो जगह है वो क्यों विकसित हुई? तो कोई आर्थिक राजधानी के तौर पे है, कोई जो सामरिक राजधानी है उसके तौर पर है। तो अलग-अलग जो उनकी स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस थे उसके कारण से वो विकसित हुए, ठीक है। तो इस कारण से वो विकसित हुए। और कोई दूसरा जगह की अगर आप एग्जाम्पल ले लो तो वो विकसित क्यों नहीं हुआ? तो उसका रीज़न रहा कि उसका स्थान उतना इंपॉर्टेंस रोल प्ले नहीं करता है। तो हेनरी लेफ्रेव ने माना कि स्थान क्या है, एक सरल अवस्था में पृष्ठभूमि का काम करता है नगरों को विकसित करने के लिए, ठीक है। स्थान और नगरीय सिद्धांत का घनिष्ठ संबंध है। स्थान अगर अच्छा है तो नगरीय सिद्धांत, जो नगर विकसित होते हैं उसका जो सिद्धांत है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, एक दूसरे के साथ में रिलेट करता है, ये यहाँ पे माना गया, ठीक है। सामाजिक संबंध स्थान के माध्यम से काम करते हैं। जो सामाजिक संबंध होता है वो स्थान के माध्यम से ही काम करता है। स्थान सामाजिक संबंध भी उत्पन्न करता है और उसके अनुसार ऐतिहासिक समाज द्वारा तीन परस्पर तरीकों का निर्माण, मतलब स्थान जो होता है तीन तरीके से निर्माण किया जाता है। किस तरीके से निर्माण किया जाता है इसके बारे में अगर हम थोड़ा सा डिटेल में बात करें तो पहला तरीका होता है अनुभव के किए, अनुभव के जरिए आप स्थान को कैसे मतलब निर्माण कर सकते हो, तो अनुभव के जरिए, विचार के जरिए और जीवंत स्थान के जरिए। तो तीन तरीके हैं। अनुभव क्या होता है, जब आप एक्सपीरियंस कर रहे हो किसी चीज़ को, छू के टच कर रहे हो कि हाँ यार मैंने टच किया, ये वाला बिल्डिंग अच्छी है, तो ये स्थान को हमने अनुभव किया, ठीक है। अनुभव करके आपने बताया लगाया कि किस तरह से, विचार के जरिए आपने सोचा, उस पर चिंतन किया कि किस तरह से हो सकता है, आपने सोचा उसके बारे में कि ऐसा है, कल्पना किया, तो चिंतन के जरिए, ठीक है। जब आप शारीरिक से अनुभव करते हो तो चिंतन उत्पन्न होता है। जब आपने टच किया उसके बाद आपको चिंतन होता है कि हाँ आपने स्टार्ट कर देते हो, चिंत सोचना स्टार्ट कर देते हो, विचारों के जरिए, चिंतन के जरिए आप उसके बारे में सोचते हो। तीसरा आता है जीवंत स्थान। जब आप उस स्थान पर जाकर दोनों चीज़ों के अपने पैमाने को जांच करते हो कि यार जो मैंने पहले अनुभव किया था क्या वो सेम था, जीवंत स्थान पर जाकर डायरेक्टली आप साक्षात उस जगह पे पहुंच चुके हो, ठीक है, आप उसको आप एक्सपीरियंस कर रहे हो, तो आप क्या करते हो, कंपेयर करते हो कि पहले जो मैं देखा था क्या वो बढ़ गया है, उससे ज़्यादा है या उससे कम हो गया है। फॉर एग्जाम्पल आप इस तरह से मान के चलो कि आपने, आपको एक घर खरीदना है, क्या करना है, घर खरीदना है। आपने घर खरीदने के लिए घर का देख लिया भाई कि ये घर है इस तरीके से बना हुआ, अब वहाँ पे जाकर आपको रहना है, मतलब लेना है, आपने फ़ोटो वोटो देख ली। आप जब गए वहाँ पे देखने के लिए तो आपको लगा यार ये तो फ़ोटो कुछ और दिखाया और यहाँ निकला कुछ और, ठीक है। जो बड़े बड़े होटल्स वाले होते हैं ना, बड़े बड़े तो नहीं, छोटे छोटे जो होटल्स होते हैं ना, नए नए खुले हुए होते हैं जो आजकल, वो यही करते हैं, फ़ोटो बहुत अच्छे अच्छे अपलोड करते हैं अपनी वेबसाइट पे, और आपको देख के लगा यार इतने में इतना मिल रहा है, बहुत अच्छी बात है। जब वहाँ पे जाओगे तो कुछ नहीं होता है। तो सेम चीज़, तो मान लो आपने अनुभव किया कि यार ये ऐसा है, आपने विचार किया कि ये ऐसा है, पर जब जीवंत स्थान पे गए तो आपका जो एक्सपेक्टेशन था पहले से ही बहुत ज़्यादा था, तो अब क्या होगा, एक्सपेक्टेशन घट जाएगा क्योंकि आपकी जो चीज़ें थी वो बहुत कम मिली। तो यहाँ पे जीवंत स्थान में क्या होता है कि दोनों पहलुओं में से प्रत्येक को बढ़ा सकता है या फिर घटा सकता है, या फिर अनुभव को बढ़ा देगा, विचार को घटा देगा, कुछ भी चीज़ें हो सकती हैं। तो ये भी यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट रहता है। तो यहाँ पे नॉर्मली हेनरी लेफ्रेव के द्वारा ये माना गया कि स्थान क्या है, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब हम इस तरह की चीज़ें बात करते हैं, रिलेशंस की बात करते हैं, नागरिक सिद्धांतों की बात करते हैं। जब हम नागरिक सिद्धांतों को विकसित करने की बात कर रहे हैं कि नगरीय सिद्धांत किस तरह है, नगरीय सिद्धांत मतलब क्या, नगर का सिद्धांत, नगर किस तरह से बनता है उसके बारे में हम बात कर रहे हैं, तब वहाँ पे स्थान जो है, प्लेस है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये हेनरी लेफ्रेव का मानना था, ठीक है, समझ में आ रहा है। आगे मैं बात करूँ तो एडवर्ड सोजा का हम बात करते हैं। एडवर्ड सोजा कौन थे? तो एक इतिहासकार थे, ठीक है, जिन्होंने पुरातात्विक मतलब जो नगर नगरीय इतिहास उन्होंने पढ़ा, ठीक है। तो नगरीय इतिहास के अंदर में उनका मानना था कि अधिकांश सामाजिक संबंध एक गतिशील तत्व है जो चलता रहता है, मूवमेंट होती रहती है उसके अंदर में, सामाजिक संबंध जो है गतिशील तत्व है, जबकि स्थान एक अनिवार्य रूप से स्थिर और अपरिवर्तनशील है। अब देखो, जो स्थान के साथ में सामाजिक संबंध है ना, जो सोशल रिलेशनशिप है, वो क्या गतिशील है, एक के बाद चेंजेस उसके अंदर में आती रहती है। पर जब हम स्थान के बारे में बात करते हैं तो वो कहते हैं कि भाई वो तो फिक्स है, वो एक ही जगह रुका हुआ है और परिवर्तनशील है, उसके अंदर में कोई चेंजेस नहीं हो सकता है। ये एडवर्ड सूजा का मानना था। एक तरह से आप ये कह सकते हो कि हेनरी लेफ्रेव की जो विचारधारा था उसको ये काट रहे थे, उसका ये तोड़ दे रहे थे कि ये ऐसा है। उन्होंने बोला कि स्थान क्या है भाई, इंपॉर्टेंट है, तो उन्होंने बोला स्थान तो अपरिवर्तनशील है। तो इस तरीके से एन हेनरी लेफ्रेव का जो भी विचारधारा थी उसको ये काट रहे थे एडवर्ड सोजा, ठीक है। नगरीय इतिहास के संबंध में सभी विद्वानों विद्वान जो थे एक समान नहीं थे, सबके अपना अपना लॉजिक था नगरीय इतिहास को लेकर कि इस तरीके से ये अध्ययन किया उन्होंने।
ये अध्ययन के लिए स्थान को सर्वाधिक महत्वपूर्ण विश्लेषणात्मक नहीं मानते थे। जो एडवर्ड सूजा थे वो नहीं मानते थे कि यार अगर स्थान को आप पढ़ोगे तब आप इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर पाओगे नगरीय इतिहास को समझने के लिए। ये इनका लॉजिक नहीं था। नगरीय इतिहासकारों के अनुसार पूर्व आधुनिक काल में नगरों को स्वावलंबी सामाजिक संस्था के रूप में देखा जा सकता है। आधुनिक काल में ऐसा करना कठिन है। यहाँ पे जो इतिहासकार थे, जो नगरों को स्टडी कर रहे थे, उनका ये मानना था कि पूर्व आधुनिक काल में जो पहले का टाइम पीरियड था वहाँ पे नगरों को क्या देखोगे स्वावलंबी, स्वावलंबी मतलब क्या, वो सेल्फ डिपेंडेंट थे, सेल्फ इंडिपेंडेंट थे, जहाँ पे हर चीज़ें अवेलेबल थी। आज के समय में क्या है कि हम हर दूसरी चीज़ के लिए दूसरे पे डिपेंड हैं। तो स्वावलंबी सामाजिक संस्था के रूप में देखा जाता था जहाँ पर वो हर चीज़ खुद कर पाते थे। पर आज के रूप में, आधुनिक काल के अंदर में, आज के टाइम पीरियड में ऐसा करना कठिन है, ऐसा हो भी नहीं पाता, ऐसा कर भी नहीं पाते, ठीक है, क्योंकि लोग धीरे धीरे चीज़ें चेंजेस होती चली गई हैं। तो ये एडवर्ड सूजा का मानना था। अब देखो यहाँ पे हम बात करते हैं पार्थिवता के बारे में। तो पार्थिवता होता क्या है इसके बारे में हम बात करें तो किस तरह से नगरों का विकास हुआ, प्रोसेस क्या रहा, नगर किस तरह से बने, उसके बारे में यहाँ पर हम बात करते हैं। नगर स्थान सामग्रियों को व्यवस्थित करने की विशेष पद्धति को पहचाना जाता था, ठीक है, कि किस तरह से नगरों का विकसित हो रहा है, पद्धति क्या है नगरों का विकास होने का, उसके बारे में यहाँ पे पार्थिवता के अंदर में पहचान की जाती थी और उसको उस प्रोसेस से विकास किया जाता था। यह गांव से भिन्न होती थी, गांव की जो व्यवस्था होती थी ना, गांव की जो प्रक्रिया होती थी विकास करने की, उससे भिन्न होती थी। गांव के अंदर में क्या होता था कि नॉर्मली देखो गांव के अंदर में कुछ भी चीज़ विकसित हुआ तो एक प्रक्रिया के थ्रू कि हाँ इस तरह से रोड बनना ये करना है। पर शहरों के अंदर में क्या होता था, ग्रामों के अंदर में क्या होता था, नगर के अंदर में क्या होता था कि सीवर डलना है, नालियाँ होनी है, ठीक है। गांव के अंदर में आप जाओगे तो कोई भी रोड बना तो रोड सिंपल बन गया, आपको पीछे बगल में कोई नाली नहीं दिख रही होती। मुझे तो नहीं दिखी, मैं बिहार में कुछ समय पहले गया हुआ था, अभी दिसंबर के करीब में, ठीक है, तो कई जगह घूमा, मेन रोड है, हाईवे रोड जा रहा है, पर कहीं भी आपको बीच में सीवर नहीं दिखेगा। आप दिल्ली के किसी अच्छे कॉलोनी में चले जाओ, अच्छे रोड पे चले जाओ, बीच बीच में आपको बड़े बड़े सीवर के हॉल दिख जाएंगे, ठीक है, साइड में आपको हॉल दिख जाएंगे। तो क्या वो सीवर सिस्टम बनाया गया, ठीक है, दिल्ली के अंदर में हर रोड पे आपको खंभे दिख जाएंगे जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का पूरा वो है। तो ये आधुनिक है। पर आप गांव के अंदर में जाते हो, किसी और भी अभी तक जो विकसित नहीं हुआ उस जगह पे जाते हो, तो आपको वो कॉन्सेप्ट बिल्कुल अलग देखने के लिए मिलेगा। वहाँ पे हौद का निर्माण किया जाता है, ठीक है, जो हौद का, हौद के जरिए नाली के पानी को निकाला जाता है, ना कि सीवर की जरूरत पड़ती है। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं। तो यहाँ पे माना गया जो गाँव की जो व्यवस्था थी वो भिन्न थी शहर से, ठीक है। आधुनिक नगर का जो इतिहास का विश्लेषण है वो दो धुरियों पर किया जाता है, दो पॉइंट पे किया जाता है। पहला तो यह रहता है सांस्कृतिक आधार पर। जब हम आधुनिक नगरों की बात करते हैं तो वहाँ पे सबसे पहला आता है कि उसको स्टडी करने के लिए कि सांस्कृतिक आधार पर वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट होते हैं। गाँव के अंदर में जो गांव है उनके अंदर में कल्चर चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। एक जॉइंट फैमिली किस तरह से विकसित होता है, किस तरह से वो कल्चर को आगे बढ़ाता है, ट्रांसफ़र कैसे होता है, ट्रांसफ़र ऑफ कल्चर एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में कल्चर कैसे ट्रांसफर किया जाता है, इसके बारे में हमें स्टडी करने के लिए मिलता है। पर जब हम आधुनिक नगरों की बात करते हैं तो धीरे धीरे ये सारी चीज़ें नदारत होते हुए दिखती है हमें। द्वितीय, पूंजीवाद और उद्योग के स्थान पर। अब देखो, शहर का निर्माण होने में सबसे बड़ा रोल पूंजीवादी व्यवस्था का रहता है, ठीक है। पूंजीवादी व्यवस्था ही सरल शहर को नया रोल देता है। देखो, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई आज के समय में इतनी ज़्यादा विकसित क्यों हुई, तो सबसे बड़ा रीज़न क्या था, उद्योग पूंजीवाद था। उद्योग पूंजीवाद से ही उद्योग पैदा होता है, उद्योग आता है और उद्योग के स्थान के आधार पर ही नगरों का विकास होता है। दिल्ली के अंदर में उद्योग है जिसके कारण से बिहार, यूपी और भी अलग-अलग जगह से लोग यहाँ पर आकर अपना रोजगार कर रहे हैं, ठीक है। उसी तरह मुंबई के अंदर में उद्योग है, मुंबई के अंदर में उद्योग है, इकोनॉमिक कैपिटल है, तो वहाँ पे पैसा है, इसके कारण से लोग दूसरी जगह से आकर वहाँ पे रोजगार कर रहे हैं। अब मैं दिल्ली में हूँ, दिल्ली से क्या मैं वापस जाकर बिहार किसी पटना के छोटे से गाँव में जाकर के अपना रोजगार स्टार्ट कर सकता हूँ? कर भी सकते हैं, आने वाले समय में क्या पता ऐसा करने का हमें मौका मिले, ठीक है, कि जहाँ पे बिहार उतना कैपेबल हो कि वो हम कर सकें। पर अभी तो उसके बारे में सोचना भी पाप लगता है कि इस तरह से सोचना मतलब अपने आप को खाई में डालने जैसा होगा, खुद गड्ढा खोद कर खुद कूद जाने जैसा होगा। तो देखो, यहाँ पे दो चीज़ें मानी गई जब हम नगरीय इतिहास को पढ़ते हैं। नगरीय स्थान मतलब यहाँ पे इस पूरे चैप्टर में क्या किया जा रहा है, नगरीय इतिहास को स्टडी किया जा रहा है, ठीक है, कि अध्ययन किया जा रहा है कि क्या क्या चीज़ें कैसे रही होंगी। तो यहाँ पे कहा जाता है कि नगरीय इतिहास को पहचानने की विधि क्या थी या फिर उसको स्टडी कर रहे हैं, उसके विश्लेषण कर रहे हैं, तो दो दूरियों पर किया गया, दो पॉइंट पे किया गया। पहला पॉइंट तो ये था कि सांस्कृतिक तौर पर, सांस्कृतिक आधार पर किस तरह वो चेंजेस आई उसके अंदर में। तो गांव के अंदर में क्या था कि ट्रांसफर ऑफ कल्चर हमें देखने के लिए मिलता है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में कल्चर गया। पर जब हम गांव शहरों की बात करते हैं, आधुनिक नगरों की बात करते हैं, तो वहाँ पे कल्चर धीरे धीरे खत्म होते हैं, पतन की ओर बढ़ते हुए हमें दिखता है और नए कल्चर, भिन्न अलग कल्चर का यहाँ पे चलन देखने के लिए मिलता है। दूसरा हम यहाँ पे देखते हैं कि पूंजीवाद और उद्योग के स्थान के मतलब होता है, वहाँ पे पूंजीवाद और उद्योग का स्थान इंपॉर्टेंट होता है और इन्हीं के कारण से, पूंजीवाद उद्योग के कारण से नगरों का निर्माण होता है। मैं बिहार से आकर दिल्ली में यहाँ पे घर बनाकर हम रह रहे हैं, ठीक है। अगर बिहार में ही हमें नौकरी मिलता तो दिल्ली वाली ये जो जगह है वो तो खाली पड़ी रहती, कोई और व्यक्ति यहाँ पे बना रहा होता। जो भी दिल्ली के अंदर में या मुंबई के अंदर में, चेन्नई के अंदर में, ठीक है, जो लोग दूसरी जगह से आकर बसे हुए हैं, अगर उनको उनके जगह पर ही नौकरी मिलती तो पता है आज दिल्ली दिल्ली नहीं रहता, चेन्नई चेन्नई नहीं रहता, मुंबई मुंबई नहीं रहता, ये एक आम शहर हो जाता है, जैसे आज बिहार का कोई छोटा सा गाँव है उस तरह से ही रहता है ये, ठीक है। दिल्ली बनाने वाले हम हैं क्योंकि हम दूसरी जगह से आके बनाए उसको। जिस दिन हम यहाँ से चले गए ना तो दिल्ली दिल्ली नहीं रहेगा, एक छोटा सा गांव जिसको कोई पूछने वाला नहीं होगा, ठीक है। ये भी कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको समझ में आना चाहिए। यहाँ पे आगे हम बात करते हैं तो 19वीं शताब्दी में उद्योग को नए नगरों को जन्म दिया, जो मैं ऊपर बता रहा था, उद्योगों के जरिए ही नए नए नगर जन्म हुए। एक टाइम पे जैसे आज दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई की हम बात करते हैं, उस समय पे जो टाटा नगर था, ठीक है, जमशेदपुर टाटा, टाटा नगर, वो एक इम्पोर्टेंट हब था शहरों का, ठीक है, शहरों का बाप के तौर पे देखा गया। रीज़न क्या था कि वहाँ पे उद्योग, सबसे बड़े उद्योगों का निर्माण हुआ, पर धीरे धीरे दिल्ली, चेन्नई, कोलकाता, चेन्नई की ओर धीरे धीरे सारा चीज़ स्विच होता चला गया। नगरीय केंद्रों को नया रूप प्रदान किया, उद्योगों के द्वारा नया रूप दिया गया, ठीक है। हेनरी पिनेर के अनुसार माना गया कि नगर से फैलने वाला व्यापार, जो नगर से व्यापार को इंट्रोड्यूस किया जा रहा था, वो व्यापार तथा मुद्रा अर्थव्यवस्था का विस्तार सामंतवाद का विखंडीकरण और का मुख्य कारण था और इसने पूंजीवाद को संभव बनाया। जो नगर से व्यापार फैल रहा था उससे मुद्रा अर्थव्यवस्था का विस्तार हुआ, जो पैसे इकोनॉमिक जो डेवलपमेंट होती है उसका विस्तार देखा गया। सामंतवाद जो व्यवस्था था उसका विखंडन होता चला गया। देखो सामंतवाद वाले जो हम चैप्टर पढ़ रहे थे MHI 01 के अंदर में, तो उसमें मैंने बताया था आपको सामंतवाद का विखंडन होने का सबसे बड़ा कारण व्यापार को ही माना गया। जैसे जैसे व्यापार विकसित हुआ, जैसे जैसे नगरों का उदय होता चला गया, नगर उदय हुआ, व्यापार विकसित हुआ, तो नगर के उदय के साथ में ही माना गया कि किस तरह से जो सामंतवादी व्यवस्था वो खत्म होता चला गया, ठीक है। तो यहाँ पे माना गया कि पूंजीवाद के कारण ये सारी चीजें संभव हुआ। पूंजीवाद क्या आया, पूंजीवाद ने पैसा लगाया, पैसा लगाने के बाद क्या हुआ, उद्योग खोला गया। उद्योग खोलने के बाद क्या हुआ कि लोग वहाँ पे नौकरी के लिए आए, नौकरी के लिए आए तो वहाँ पे नगर का निर्माण हुआ, नगर का निर्माण हुआ तो सामंतवाद का पतन हुआ और मुद्रा व्यापार जैसी चीजें विकसित हुई, ठीक है। तो ये माना गया, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूँ तो यहाँ पे हम बात करते हैं ज्ञान बोध विज्ञान योजना और विशेषताओं के बारे में, कि इसके जरिए, ज्ञान के जरिए, ज्ञान बोध के जरिए किस प्रकार से नगरों का निर्माण हुआ, नगर किस तरह से बने, इसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं। तो बैरन जॉर्ज हॉसमैन, ठीक है, 1850 के दशक में यहाँ पे परिवर्तन का दशक माना गया पेरिस के अंदर में। क्या परिवर्तन का दशक? तो जो भी नगरीय योजनाएं थी, ठीक है, जिस तरह से नगरों का निर्माण किया गया था उसके अंदर में परिवर्तन स्टार्ट किया गया बैरन जॉर्ज हॉसमैन के द्वारा, ठीक है। इन्होंने क्या परिवर्तन किया, तो जो भी मान लो मकान बना हुआ है, कोई सीवर बना हुआ है, उसके अंदर में परिवर्तन किया, भैया ये वाला सीवर हटाओ, इधर से उधर लगाओ, ठीक है, इसको इस तरीके से इस तरीके से लगाओ, तो इस तरह से काम किया बैरन जॉर्ज हॉसमैन ने, ठीक है, 1850 के दशक में पेरिस के अंदर में। यह परिवर्तन आधुनिक नगर का प्रतीक बना। जो आधुनिक नगर थी किस तरह से आधुनिक नगर होनी चाहिए उसका प्रतीक माना गया। 1853 में नेपोलियन थर्ड ने थर्ड के द्वारा इनको नियुक्त किया जाने के पश्चात चौड़ी सड़कें, भूमिगत सीवर तथा एक नए पेरिस का निर्माण के लिए पुरानी नगरों को बड़े हिस्सों को ध्वस्त कर दिया। जो पुराने नगर थे उसको ध्वस्त करके गिराकर नए नगर के लिए चौड़ी सड़कों का निर्माण किया गया, भूमिगत सीवरों का निर्माण किया गया। चौड़ी सड़कें का कॉन्सेप्ट क्या था कि अगर कभी आंदोलन हो तो पूरी तरीके से हो, सही तरीके से हो, भगदड़ ना मचे, उसके कारण से बड़ी सड़कें, चौड़ी सड़कों का निर्माण किया गया। पर जो आरंभिक पुराने नगर था पेरिस का, वो छोटी छोटी सड़कों से सटा सजा हुआ था, ये माना जाता था, ठीक है। तो इस तरीके से नए कॉन्सेप्ट के साथ वहाँ पे लेकर आए। पर इनको मैथ्यू ग्रैंडी करके इतिहासकार आते हैं, वो कहते हैं कि हॉसमन के जो अधीन निर्मित सीवर को देखकर ये कहा उन्होंने, जो भी सीवर वीवर बनाया गया हॉसमैन के द्वारा, मैथ्यू का ये मानना था कि वे मूल रूप से कार्यात्मक होने की अपेक्षा सौंदर्यात्मक का प्रयोग थे। ठीक है, मतलब वो यूज में तो आ नहीं रहे थे, पर वो बस ना मतलब उनका यूज कुछ नहीं था, बस उनका ब्यूटी अच्छी थी। ठीक है, वो सौंदर्य का प्रतीक थे, वही इन्होंने ये मानकर चले। ठीक है, मतलब सिर्फ देखने में अच्छे थे, काम का कोई अच्छा नहीं था, ये मैथ्यू ग्रेंडी का मानना था। ठीक है, क्योंकि इनका वास्तु निश्चित रूप से गैर आधुनिक रुझान का था। जो वास्तु बनाने का जो तरीका था ना वो गैर आधुनिक, वो आधुनिक नहीं था। ठीक है, सिर्फ देखने में अच्छा था पर आधुनिक नहीं था, ये मानना था ये ग्रैंडी का। विद्वानों ने नगरीय योजनाओं पर भी प्रकाश डाला। जो नगर योजना थे, किस प्रकार से नगरों का विस्तार हुआ, ये तो हमने सड़कों का किया, नगर किस तरह से विकसित हो रहे थे उसके बारे में भी वहां पे बात की गई। पी-, पीटर हॉल के अनुसार आधुनिक योजना का संकल्प राज्य और बाजार के प्रभाव का आ, सामना करने की दृष्टि से की गई थी। किस तरह से राज्य और बाजार एक दूसरे के ऊपर इम्पैक्ट करते हैं, किस तरह से उनका सामना होता है, ठीक है, उसके कारण से आधुनिक नगर की योजनाओं का संकल्पना किया गया था, सोचा गया था कि आधुनिक नगर होते कैसे हैं। अब देखो, जब आप हिस्ट्री को पढ़ते हो तो कई जो इस जगह है उसके बारे में पढ़ते हैं कि ये बहुत ज़्यादा विकसित हुए, तो वो विकसित होने के कारण रीज़न क्या था, तो वो बहुत ज़्यादा विकसित होने के पीछे माना जाता है उद्योग को, जनसंख्या परिवर्तन को, ठीक है, लिंग परिवर्तन को, इन सब चीज़ों को रीज़न माना जाता है कि किस तरह से चीज़ें चेंजेस आई और उसके कारण से वो विकसित हुआ, वो सारी चीज़ें चेंजेस मानी जाती हैं। ठीक है, यहाँ पे हम आगे पढ़ते हैं संपर्क और प्रवाह। संपर्क होता क्या है, संपर्क और प्रवाह से किस तरह से आधुनिक नगर बने उसके बारे में यहाँ पे हम थोड़ा सा समझें। आधुनिक नगरों को नया रूप देने में पूंजी और उद्योग का परिपथ विशेष योगदान रहा। ये तो हमें समझ में आ गया कि भैया पैसे और उद्योग के कारण से आधुनिक नगर बने। ब्रिटिश विजय से भारतीय नगरों का पतन हुआ। जैसे जैसे ब्रिटिश जीतते जा रहे थे, ब्रिटेन ईस्ट इंडिया कंपनी जीतते जा रही थी, भारतीय नगरों का पतन होना शुरू हो चुका था। आर्थिक प्रभाव और राजनीतिक प्राधिकरण में बाधा उत्पन्न हुई। ब्रिटिश के जीतने से, ब्रिटिश भारत के आगे बढ़ने से, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के आगे बढ़ने से जो आर्थिक प्रभाव था भारत का, उसको उसके ऊपर में राजनीतिक प्राधिकरण के ऊपर में बाधा उत्पन्न होती चली गई। बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में नगरीकरण की प्रक्रिया में लोगों और वस्तु का संपर्क बढ़ा। जब बीसवीं शताब्दी का आरंभ होता है तो नगरीकरण की जो पूरी प्रोसेस था उसके अंदर में लोगों और वस्तुओं का संपर्क बढ़ता चला गया। रेल मार्ग के कारण औपनिवेशिक काल में लोगों का संपर्क हो गया। ठीक है, जो रेल मार्ग व्यवस्था थी उसके कारण से औपनिवेशिक काल में लोग उससे जुड़ते हुए चले गए। ठीक है, आवास कार्यालयों की जरूरत बढ़ी और बाहरी सीमांत क्षेत्र में उपनगरों की स्थापना हुई। दिल्ली एनसीआर जैसे जो नगर बने उसकी स्थापना होती चली गई। ठीक है, जिससे नगरों का स्वरूप बदलता चला गया। दिल्ली एनसीआर के कारण से दिल्ली का जो स्वरूप है वो काफी हद तक चेंज हो चुका है, उसकी वैल्यू चेंज हो चुकी है। ठीक है, संरचना आधुनिक नगरों में राजनीतिक और दैनिक जीवन। देखो अब यहाँ पे हम बात करते हैं, जब हम संपर्क की बात कर रहे थे तो संपर्क मतलब होता क्या है कि एक जगह से दूसरी जगह जोड़ने की हम बात कर रहे हैं, किस तरह से जुड़ा। रेल मार्ग को दिल्ली से कोलकाता जोड़ा गया, उससे दिल्ली विकसित कैसे हुआ और कोलकाता विकसित कैसे हुआ। अब देखो दिल्ली से व्यापारी दिल्ली से व्यापारी कोलकाता जा रहे थे, कोलकाता से व्यापारी दिल्ली आ रहे हैं, एक जगह से दूसरी जगह लेन देन कर रहे हैं और एक यातायात का साधन मिला, लोगों को आने जाने में आसानी हुई, तो उसके कारण से क्या हुआ, दोनों जगह विकसित होती चली गई। तो संपर्क के माध्यम से किस तरह से विकसित हुआ उसके बारे में हमने ऊपर पढ़ लिया। अब हम बात करते हैं कि संरचना, ठीक है, संरचना जो नगर बने थे उसके अंदर में राजनीतिक और दैनिक जीवन के प्रयोग से किस तरह से नगर में चेंजेस आ रहा था। तो लिंग संबंधित विवरण, देखो एक नगर के अंदर में कितने आदमी हैं, कितने औरत हैं, इससे भी नगर का विकास को तय किया जाता है, ठीक है। नस्लीय आधार, नस्लीय आधार क्या था कि कौन किस चीज़ से बिलोंग करता है, कौन किस कास्ट से, कौन किस कलर से है, नस्लीय आधार पर भी नगरों को देखा गया। दैनिक स्थानीकरण के आधार पर, दैनिक स्थानीकरण मतलब क्या, रोजमर्रा की जिंदगी क्या है, दैनिक जीवन में किस प्रकार से लोग वर्क कर रहे हैं, ठीक है, वो भी नगरों को दिखाता है। अगर मान लो सारा आलसी लोग भरे हुए हैं, कोई काम करना नहीं चाहता है, तो वो कभी विकसित हो नहीं सकता। तो उसके लिए किस तरह के लोगों का दिनचर्या है, किस तरह का दैनिक स्थानीकरण का व्यवस्था है, उसके बारे में हम बात करते हैं। भवन और बस्तियाँ, किस तरह से भवनों का निर्माण किया गया। जैसे अंग्रेजों के काल में क्या था कि जो अलग अलग टाउन हाउस बनाए गए थे, black town house, white town house, तो किस तरह से व्यवस्था है नगर और भवनों की बस्तियों का, किस तरह से व्यवस्था है, उच्च नीच का क्या प्रोसेस है, उससे भी हमें पता चलता है कि कितना ज़्यादा आधुनिक नगर का निर्माण किया जा रहा है या हो सकता है, ठीक है। संसाधनों की असमानता, जो संसाधनों का उपयोग था, लोगों के अंदर में असमानता है, तो भी हमें नगरों का पता चलता है कि किस तरह के नगर हैं। सत्ता पर अधिकार भी असमानता के अधिकार को दिखाता है कि सत्ता पर अधिकार किसका है, किसका दबदबा है, ये भी हमें पता चलता है इसके अंदर में। नगर निर्माण की प्रक्रिया, उसके ही इन सारे प्रोसेस से ही नगर निर्माण के प्रक्रिया का हम अंदाज़ा लगा पाते हैं कि क्या नगर निर्माण की प्रक्रिया रही होगी, ठीक है, एक समाज के अंदर में। देखो लास्ट हमारा पॉइंट आता है कि भारत में नगरीकरण इतिहास प्रमुख विषय वस्तु, भारत के अंदर में किस तरह से नगरीकरण बना उसके बारे में बात करें तो औद्योगिक पतन और नए व्यापार परिवहन नेटवर्क दल ने भारतीय नगरों की वृद्धि करी। अब देखो जैसे जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी विकसित हो रहा था तो कई जगह पे हमें औद्योगिक पतन देखने के लिए मिला। औद्योगिक पतन क्या, ईस्ट इंडिया कंपनी ने मोनोपोली स्टार्ट कर दी, ठीक है, जो बड़े बड़े जो व्यापारी थे जो उनको ख़त्म कर दिया और अपना माल वहाँ पे उतारने लगा, तो औद्योगिक पतन भी माना गया। साथ साथ में ईस्ट इंडिया कंपनी जो हमारे भारत के अंदर में नगरीकरण व्यवस्था चल रहा था, ठीक है, उसको भी उसने रोक दिया, उसके ऊपर में उसने बाउंडेशन लगा दिया, उसके ऊपर में कई तरह के प्रतिबंध लगाए, तो वहाँ पे भारतीय जो नगर थे उनकी व्यवस्था को ठेस पहुंचा। पर साथ साथ में क्या हुआ कि नए व्यापार का शुरुआत हुआ, ठीक है, परिवहन नेटवर्क विकसित हुआ, परिवहन नेटवर्क उन्होंने रोड बनाए, ठीक है, व्यापार को बढ़ावा दिया। तो कई तरह से ये चीज़ें भी थी जो भारतीय नगरों को उन्होंने विकसित करने में हेल्प मिली। आज के समय में जो आप मुंबई बम्बई जो भी देखते हो, क्या पहले ऐसा था? पहले ऐसा नहीं था। सात अलग अलग द्वीप समूह से बना हुआ एक जगह था वो, ठीक है, जिसको अंग्रेजों ने ही जोड़कर एक पूरा राज्य जैसा बनाया, मुंबई बनाया जिसको, ठीक है, उसको उस नज़रिए से देखा जिसके कारण से आज बम्बई मुंबई इकोनॉमिक कैपिटल के तौर पे हम उसको जानते हैं, ठीक है।
नगरीय केंद्र, जब नगर बनने लगे तो नगरीय केंद्र का उद्भव होता है। जैसे दिल्ली है, चेन्नई है, कोलकाता है, मुंबई है, ये क्या नगरीय केंद्र है, ठीक है। वहाँ पे संस्कृति विकसित किस प्रकार से हो रही है उसके बारे में हम स्टडी कर पाते हैं। संस्कृति किस तरह से चीज़ें चेंजेस आ रही हैं, जो कल्चर है उसके अंदर में क्या चेंजेस आ रहा है उसके बारे में स्टडी करते हैं, ठीक है। तो ये पूरा यहाँ पे चैप्टर था। आपको चैप्टर कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अगर कोई पॉइंट समझ में नहीं आ रहा है, कुछ चीज़ें ऐसा लग रहा है कि आपको ये वाला चीज़ समझ में नहीं आया तो कमेंट करें, ठीक है। आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। व्हाट्सअप ग्रुप पर लिंक चाहिए कमेंट कीजिएगा, मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप डायरेक्टली ज्वाइन करके भी आप अपना डाउट सॉल्व कर सकते हैं ट्वेंटी फोर इंटू सेवन। और मैं रिक्वेस्ट यहाँ पे आपसे लास्ट में फिर से एक बार यही करूँगा कि आप हमारे चैनल The E Nub और नब Info को सब्सक्राइब जरूर करें। आपको यहाँ पे टाइम टू टाइम जो भी वीडियो रिलेटेड अपडेट है मिलती रहेंगी, कॉलेज रिलेटेड अपडेट मिलती रहेंगी। अगर आपको कोई और भी वीडियो है किसी और टॉपिक पे बनाने के लिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, हम उसके ऊपर वीडियो जरूर बनाएंगे। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.